हम दोन हार देव जी का प्रश्ण है, मुझे आप सनातन धर्म के बारे में बताएं ये क्या है? सनातन धर्म सनातन का मतलब होता है प्राचीन, पुराना, हमारा धर्म है सत्य, सत्य बोलना, दया करना, दया धर्म का मूल है, धर्म नदूसर, सत्य समाना, परूपकाराय सताम भी भूतया, परहित सरस धर्म नहीं भाई, परहित सबसे बड़ा धर्म है, सेवा सबसे बड़ा ध सभल्रों हैं तरह थ्म कर आपको रहना चाहिए सेवा र१ा करना चाहिए श्रुटूब्स सब्सक्राइब सब्सक्राइब चाहिए मुद्यूटूब बाइन शे मान जो आप लगफ के दे सकते हैं, आपकी प्रश्शनका उत्र भी दिया जाएगा, यदि समय रहा तो, श्रीमन नारण गुरु जी, गुरु जी, अगर वत्ती में बास होता है, तो से इस्तमाल करना चाहिए की नहीं? नहीं करना चाहिए। धूब वत्ती बास्ती बास्ति नहीं। तो सबको बैकुंट भगवान श्रीमान नारण के पास जाना है पई गौलोग धाम व्यवस्था है है ना जैसे नीचे रसोई चल रही है रसोई की वस्था लग है ये प्रशनोत्री हो रही है ये प्रशनोत्री की वस्था लग है है ना माता है रह रही है माताओं के रहने का परिसर अलग है उसी तरह जहां भगवान स्री कृष्ण रूप में रहते हैं वो गौलोग धाम है जहां नाराण रूप में रहते हैं वो बैकुंट है जहां राम रूप में रहते हैं वो साकेत है तो अलग-अलग रूपों के लिए अलग-अलग लोग हैं बिलकुल ऐसे ही है पडोस पडोस में आप बैकुंठ में हैं तो बैकुंठ ही साकेथ, साकेथ कोई बैकुंठ से बाहर नहीं है, गॉलो कोई बैकुंठ से बाहर नहीं, बैकुंठ के अंदर ही यह सब महले हैं, face one face two यह समझो, अलग अलग, society है न मैया, जैसे अब हम बैकुंठ गए, तो हम साकेथ के बगीची में भी जा सकते हैं, आमाम खाने के लिए, गॉलोक धाम के पार्क में भी टहल सकते हैं, क्यों मैया, ऐसा है, कोई अलग अलग नहीं है, सिखा पांडे जी, राधे राधे गुरुजी, क्या हर एक ब्रह्मांड में भग जनम लेते हैं, ब्रह्मांड निकाया, निर्मितमाया, रॉम रॉम प्रतिवेद कहें, अनेक ब्रह्मांड हैं और भगवान हर ब्रह्मांड में अलग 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 लीला करते हैं, राधी का दोवे जी, श्रीमन नारण गुरुजी, सूतक कितने प्रकार का और कितने दिनों क का होता है सूतक दो प्रकार का होता है जनमने का एक मरने का सब का अलग-अलग रिती रिवाज हो किसी के घर में दस दिन का सूतक माना जाता है किसी के घर में आठ दिन का किसी के घर में पांस दिन का किसी के घर में तीन दिन का तो यह अलग-अलग रिती रिवाज सब की अलग उसे follow करना चाहिए इंद्रेश जी राधिरादी गुरुजी क्या जनुव संसकार सभी लोग धारन कर सकते हां ब्रामन क्षत्रिय वैश्य शूत्र चारों का यगुपवित संसकार होता है मोहित शर्माजी राधिरादी गुरुजी हमने गया बनारस में पिंड़दान कर दिया गया बनारस में नहीं है गया बनारस से अलग है है ना अब इन्होंने कहा हमने गया बनारस में बनारस में पिंड़दान किया है या गया में वो आप पहले कन्फरम करिए कर दिया है तो क् अबीवई श्राथ्भों में पित्रौं को जल देना चाहिए हाँ आप भले गया ज्रौरण करे आया हैं फिर भी आपको श्राथ्भों में जल दान के लिए कारण चाहिए और पूरवजों के लिए 15 दिन में जो इत्रिया आती हैं उसमें कोछी छोटा-मोटा कंञ्या भोज भ पर लो नो यूजर डिपी जी श्रीम न्यारण गुरुजी मेरा प्रशनीय है कि हमारे शनातन धर्म में संप्रदाय क्या है और कितने शंप्रदाए है और सभी संप्रदाय मोई स्रेष्ठ शंप्रदाय कौन सी है सभी संप्रदाय स्रेष्ठ संप्रदाय, छोटी कोई नहीं है, संप्रदाय जैसे हमारी श्री शंप्रदाय है, श्री संप्रदाय है, निंबार्क संप्रदाय है, है ना, रामानंद संप्रदाय है, रामानुझ, रामानंद, गौणिय संप्रदाय है, चेतन्य महाप्रभू की, तो सभी संपरदाय जैसे विश्णो स्वामी जी की संपरदाय है तो ये संपरदाय अलग अलग है जैसे ब्रह्म संपरदाय, रुद्र संपरदाय, निंबारक संपरदाय और श्री संपरदाय बल्लब आचार जी आचार है, के रामानुज आचार जी, निम्बारका चार जी, विष्णो स्वामे जी आचार है, चेतन्य महाप्रभू आचार है तो इस सभी संपरदाएं भगवान की और ले जाती हैं, किसी से आप जुड़ो बही संपरदाएं इसलिए है, कि आप कोई अच्छा नहीं लगता चलो बही वो अच्छा लग है, जुड़ो भगवान से वसी उद्देशे सोभा है, जैसे बगीचे में गुलाब का फूल भी है, तो गैंदे का फूल भी है, तो चंपा का भी है, तो चमेली का भी है, तो मोगरा का उससे गोईगी चे और सुन्दर होता उसी प्रिकार भक्ती और सुन्दर हो इसलिए अनेक संप्रदाय हैं सबका उद्देश है भगवत प्राप्ति भगवान से प्रैम